हेलो एवरीवन, मैं सद्दाम हुसैन आप सबका अपना परिवार mastclasses में तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियोज़ में हम आप सबको मैथ के इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से रूबरू कराने वाला हूं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि जल्दी से आप लोग लाइव क्लास के साथ जुड़ जाइए और जो लोग जुड़ गए हैं वो लोग एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए और जो लोग जुड़ गए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि लाइक भी कर दीजिए। मतलब मैं इस वीडियोज़ में आप सबका नाम नहीं लूँगा, ठीक है, केवल आंसर्स बताऊंगा। आप लोग भी कमेंट में आंसर दीजिएगा और फिर मिलाइएगा कि आपके कितने सही है। फटाफट मेरे प्यारे स्टूडेंट्स देखिए, आइए हम आपको पहला क्वेश्चन से रूबरू कराते हैं। ये देखिए नंबर वन क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन परिमेय है। चार ऑप्शन है, पाई है, रूट सेवन है, रूट सोलह बाई फाइव और three root three by root two. तो इसमें से आपको परिमेय चूज करना है। तो देखिए यहाँ पे सोलह का वर्गमूल चार होता है और पच्चीस का पाँच, तो चार बाई पाँच जो है पी बाई क्यू के फॉर्म में है और पी बाई क्यू के फॉर्म में, इसलिए ये जो है परिमेय है। और जिनका भी कमेंट में सी है एकदम बिल्कुल राइट आंसर है, पहले का सी, ठीक है। देखिए दूसरा है रूट पाँच एक संख्या है, परिमेय, अपरिमेय, पूर्णांक और प्राकृत संख्या। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स रूट पाँच का जो है ना पूर्ण वर्गमूल नहीं होता है, पूर्ण वर्गमूल नहीं होता है और जिनका भी पूर्ण वर्गमूल नहीं हो अपरिमेय होता है, इसलिए दो का आपका बिल्कुल राइट आंसर बी होगा। जिनका भी कमेंट में बी है सही है। चलिए तीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तीन नंबर आपका क्वेश्चन है कि दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्याएं हो सकती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एक, दो, तीन और अनंत। फटाफट बताइए आप लोग तीसरा नंबर क्वेश्चन। तो आइए देखिए हम फटाफट पचास क्वेश्चन रूबरू कराने वाले बिना समय लिए, फास्ट रिवीजन। तो इसमें आपका बिल्कुल राइट आंसर डी होगा, अनंत। जिनका भी कमेंट में अनंत है सही है। और चार क्वेश्चन देखिए कहता है रूट दो है परिमेय, अपरिमेय, प्राकृत और इनमें से कोई नहीं। अभी हमने बताया कि रूट दो का जो है ना पूर्ण वर्गमूल नहीं आएगा और जिनका भी पूर्ण वर्गमूल नहीं निकलता है ना वो आपका अपरिमेय हो जाता है। तो इसलिए चार का एकदम बिल्कुल बी राइट आंसर होगा। जिनका भी कमेंट में बी है सही है। पाँच नंबर क्वेश्चन है <clears throat> निम्नलिखित में कौन जो है ना परिमेय संख्या है चूज करना है। रूट तीन, दो रूट दो बाई रूट दो, चार प्लस रूट पाँच और रूट छः। तो देखिए ये अपरिमेय है, ये अपरिमेय है और ये भी अपरिमेय, लेकिन यहाँ पे रूट दो रूट दो कैंसिल होगा तो दो बचेगा और इसके नीचे वन, तो ये जो होगा आपका परिमेय हो जाएगा। इसलिए चार पाँच का बी राइट आंसर है जिनका भी कमेंट में है। ओके चलिए छः नंबर क्वेश्चन फटाफट देखो मेरे प्यारो, है ना, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लाया है हम। किसी धनात्मक पूर्णांक ए तथा बी के लिए मौसा जो है और लसा का गुणनफल किसके बराबर होता है। तो आपने पढ़ा होगा दो संख्याओं का गुणनफल जो होता है लसा और मसा के, तो दो संख्या यहाँ पे ए और बी है, तो ए गुना बी जो होगा ना आपका एच सी एफ और एल सी एम के बराबर होगा, इसलिए इसमें छः का सी राइट आंसर होगा। ओके चलिए जिनका भी कमेंट में सी है सही है। सात नंबर क्वेश्चन कहता है अंक गणित की जो आधारभूत प्रमेय है किस गणितज्ञ ने प्रतिपादन किया। तो देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट सात का आपका एकदम बिल्कुल राइट आंसर सी होगा।
नहीं, सी नहीं, अंकगणित का आधारभूत प्रमेय, आधारभूत प्रमेय जो है किसने प्रस्तुत किया, नहीं होगा, आपका बी राइट आंसर होगा यूक्लिड। जिनका भी कमेंट में यूक्लिड है राइट आंसर। आगे देखिए आठ नंबर क्वेश्चन, ये भी परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, पूछा भी है दो हज़ार ग्यारह में। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम जो है दो धनात्मक पूर्णांकों को निम्नलिखित में किसके परिकलन के लिए तकनीक है, लस, मस, भागफल और शेषफल। तो देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, ये एक इजी क्वेश्चन है और आपसे छूटना नहीं चाहिए, क्योंकि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम जो है ना वो आपको एच सी एफ निकालने के लिए, यानी कि मसा, तो जिनका भी कमेंट में बी है right answer. Okay, nine question देखिए फटाफट। निम्नलिखित विभाजन एल्गोरिथम ए बराबर बी क्यू प्लस आर में बी चार क्यू पाँच तो आर वन हो तो ए का मान, बहुत ईजी है। यहाँ पर कैसे करेंगे आइए हम बताते हैं। बी का मान कितना है चार, तो चार गुना क्यू, क्यू कितना है पाँच, तो पाँच ले लिया। फिर प्लस का सूत्र है प्लस में और आर है वन, तो पाँच चौके बीस और प्लस वन मिलकर कितना हो गया इक्कीस। तो इसलिए आपका बिल्कुल बी राइट आंसर होगा। जिनका भी कमेंट में बी है ना नाइन का एकदम बिल्कुल राइट आंसर। आप लोग जो अभी जुट रहे हैं लाइक कीजिए please everyone like this video. दस है two point one two two one two one दिया है एक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं एक वो एक है, फिर डबल एक है, फिर ट्रिपल एक है, फिर चार गो एक है, तो ये अनअवसानी कहलाता है, अनवसानी अनावर्ती, ठीक है। अनवसानी अनावर्ती जो फंक्शन होती है ना वो आपका जो होता है अपरिमेय होता है, इसलिए दस का डी बिल्कुल राइट आंसर होगा। ओके, चलिए फटाफट मेरे प्यारे स्टूडेंट्स हम आपको ना फटाफट फास्ट रिवीजन कराना चाहते हैं। दो या दो से अभाज्य संख्याओं का मसा क्या होगा, बिल्कुल इस क्वेश्चन पे गौर कीजिएगा। कभी भी अगर ये अभाज आएगा ना और मसा पूछे तो उसका बिल्कुल राइट आंसर एक होता है, ठीक है। तो जिनका भी कमेंट में ग्यारह का ए है बिल्कुल राइट आंसर। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन छः सौ पच्चीस के अभाज्य गुणनखंड में पाँच का अधिकतम घात क्या है, तो देखिए मेरे प्यारो आइए हम इसके सोल्यूशन कर देते हैं। छः सौ पच्चीस है तो पाँच से कटाएंगे ना, पाँच से कटाएंगे तो एक सौ पच्चीस बार में, फिर पाँच ले पच्चीस बार में, ओके ये पच्चीस है पच्चीस बार में, फिर पाँच से पाँच बार में और पाँच से एक बार में, तो पाँच का घा अधिकतम घात तो क्या हुआ एक दो तीन चार, तो चार होगा। समझ में आ गया चार, तो आप देख सकते हैं चार किस ऑप्शन में है। आइए हम दिखाते हैं, आपका डी ऑप्शन नजर आ रहा होगा, देखिए यहाँ पे डी है चार, इसलिए चार राइट आंसर। ओके बारह का डी सही है जिनका भी कमेंट में। ओके ना, किसका दशमलव प्रसार शांत होगा, ऑप्शन देख सकते हैं। पहला है पंद्रह बटा सोलह, उन्नीस बटा इक्कीस, तीन बटा अट्ठासी और आठ बटा पचहत्तर। तो आप लोग को हमने बताया है कि जिसके हर जो होते हैं, ये हर है इक्कीस, तो इसका तोड़ेंगे तो तीन गुने सात, तो ये शांत नहीं होगा। अट्ठासी का तोड़िएगा तो आगे चल के ये भी चौवालीस आएगा, फिर बाईस आएगा, फिर ग्यारह, इसमें दो दूनी चार, दूनी आठ और एक ग्यारह होगा। ग्यारह आने के चलते ये भी नहीं होगा। पचहत्तर में पाँच गुने पाँच गुने तीन होगा, ये भी नहीं होगा। और अब बच गया सोलह सौ, इसमें सिर्फ दो और पाँच के फैक्टर आएंगे और दो और पाँच का आएगा, इसलिए राइट आंसर तेरह का ए होगा। ओके, चौदह देखिए क्वेश्चन आपका जस्ट पिछले क्वेश्चन की तरह है कि तेईस सात सौ पचास में पाँच का अधिकतम घात क्या होगा, दो तीन चार और पाँच। तो इसका सोल्यूशन हम करके दिखाते हैं कितने होंगे। तेईस सात सौ पचास है, ठीक है ना, तेईस सात सौ पचास। आप लोग ऐसे क्वेश्चंस को बना लीजिए क्योंकि परीक्षा में भी ये सब पूछते हैं। पाँच से ही कटाइए, ऐसे दो से भी कटेगा, पाँच चौके बीस, पाँच सत्ते पैंतीस, पचास पच्चीस और जीरो। ओके, फिर पाँच से पाँच नौ पैंतालीस, पचास पच्चीस और जीरो। फिर पाँच से पाँच से कटाएंगे, पाँच एकम पाँच, पाँच नौ पैंतालीस, फिर जीरो, फिर पाँच से पाँच तेईस पंद्रह और फिर यहाँ से चार बचा और चालीस हो गया, पाँच आठ चालीस। अब नहीं कटेगा तो पाँच टोटल कितने हैं, चार गो है, तो पाँच चार गो आप देखिए किस ऑप्शंस में दिया है, चार होगा ना, इसमें क्या होगा, चार होगा। आप देख सकते हैं इस ऑप्शंस में सी हो जाएगा। ओके, तो चौदह का सी बिल्कुल राइट आंसर। पंद्रह क्वेश्चन है, पैंतालीस और साठ का एस सी है, तो देखो पैंतालीस और साठ, पंद्रह गुने तीन इसका फैक्टर होगा, पंद्रह तिया पैंतालीस। ओके, साठ के लिए आप तोड़ेंगे तो पंद्रह गुने चार होगा, तो इसमें आपका पंद्रह पंद्रह जो है टैली कर रहा है, इसलिए आपका पंद्रह ही राइट आंसर होगा, ठीक है। और जिनका भी कमेंट में पंद्रह का डी है एकदम राइट आंसर। ओके, चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन देखिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है सोलह, कि दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी के लिए इसमें कौन सा संबंध है। बहुत अच्छा, देखिए आर जो होता है ना, आर मतलब रिमाइंडर, वो कभी भी जो भाजक होता है उससे छोटा होता है। आपका इसमें सोलह का बी राइट आंसर होगा, जिनका भी कमेंट में बी है एकदम सही है। सत्रह देखिए क्वेश्चन है ग्यारह दशमलव दो तीन फाइव सिक्स फोर के ऊपर रिकरिंग है, तो जिस पे अगर ये रिकरिंग टर्म आ जाए ना वो हरदम परिमेय होती है, और इसलिए सत्रह का आपका बी राइट आंसर होगा। ओके, जिनका भी कमेंट में बी है सही है, ठीक है ना। अठारह है तीन माइनस रूट तीन एक संख्या है, तो ये देखिए परिमेय है, ठीक है, और रूट तीन जो है अपरिमेय है, तो परिमेय और अपरिमेय मिलके अपरिमेय ही होता है, इसलिए इसका बी राइट आंसर अठारह का। ओके, चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखिए फटाफट मेरे प्यारे स्टूडेंट्स आपको क्वेश्चन दिखाते हैं। दो संख्याओं का गुणनफल छियासी सत्तर है और एच सी एफ सत्रह है, तो एल सी एम बहुत ईजी होता है ऐसे क्वेश्चंस को, बस आप इसमें सत्रह से डिवाइड कर दीजिए। <coughs> तो छियासी है तो सत्रह पचे पचासी, फिर सत्रह एकम सत्रह, पाँच सौ दस बार में ये कैंसिल आउट कर देगा, इसलिए आपका एल सी एम पाँच सौ दस होगा। ओके, बहुत ईजी तरीके से बनाएंगे परीक्षा में आप लोग। उन्नीस का डी हो गया। बीस देखिए एच सी एफ पच्चीस एल सी एम पचास, तो संख्याओं का गुणनफल बहुत ईजी है। इसमें करना क्या है, पच्चीस में पचास ले गुना कीजिए तो पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, बारह सौ पचास आएगा, इसलिए आपका बीस का डी राइट आंसर। ओके, जिनका भी कमेंट में बीस का डी है एकदम सही है। पचास क्वेश्चन है मेरे प्यारों, हम आपको फटाफट क्वेश्चन दिखाएंगे बिना है ना टाइम लिए। चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन इक्कीस है, कौन सा सहयुग्म अभाज है? पंद्रह बीस नौ सोलह और आगे है तेरह बावन और इक्कीस चौरासी। सह अभाज के मतलब उसका प्र-, उसका एच सी एफ जो होना है ना एक आ जाना चाहिए, ठीक है। नौ का तोड़िएगा तो तीन गुने तीन आएगा, सोलह का चार गुने चार, तो इसमें एच सी एफ एक मिलेगा, इसलिए आपका इक्कीस का बी राइट आंसर होगा। ओके, चलिए बाईस क्वेश्चन है, इतना उतना दिया हुआ है, एलसीएम पूछ रहा है एन बराबर होगा तो है ना, तो एन का मान क्या होगा? बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए इस क्वेश्चन में आपका बाईस का ना एन पूछ रहा है, तो एन देखिए हम बताते हैं क्या होगा। एलसीएम मतलब लोएस्ट लेना है, इसमें आपका एन का मान चार हो जाएगा। ओके, बिल्कुल चार राइट आंसर। तेईस देखिए, एन एक प्राकृतिक संख्या तो छः के पावर एन माइनस पाँच के पावर अंत में निम्नलिखित में किससे होगा? तो देखो एन बराबर जैसे ही तुम वन रखोगे, शुरुआत वन से होता है, वन रखेंगे तो छः के पावर वन छः और माइनस पाँच के पावर वन तो पाँच, छः में से पाँच घटेगा एक, इसलिए तेईस का बिल्कुल राइट आंसर ए होगा। जिनका भी कमेंट में ए है सही है। अभाज्य संख्या इसमें चूज करना है चौबीस में, तो देख सकते हैं यहाँ पे गिवन है, और अभाज्य संख्या उसे कहते हैं जो किसी से ना कटे, इसलिए इस क्वेश्चन में आपका सी बिल्कुल राइट आंसर होगा। जिनका भी कमेंट में सी है सही है। आगे देखिए पच्चीस, पचास टोटल टॉप क्वेश्चंस लाए हैं। वृत्ताकार पथ पर तीन धावक एक ही स्थान पर दौड़ना प्राप्त करते, तीन चार आठ घंटे समय लगता है तीनों का प्रस्थान बिंदु पर पुनः मिलने का समय। तो जब भी ये दौड़ने वाला क्वेश्चन एलसीएम निकालना है तो तीन चार और आठ का एलसीएम देखिए, चार के पहाड़ा से ही कटा लेते एक ही बार में, बड़ा पहाड़ा से ऐसे कटाया नहीं जाता। तीन दूनी छः चौके चौबीस, चार गुने तीन गुने डी करेंगे ना तो आपको चौबीस मिलेगा, जो कि ऑप्शन डी में है। बिल्कुल राइट आंसर आपका पच्चीस का डी होगा। कहते हैं लोग कि मैथ बनाना बहुत दिक्कत है, देखिए हम लोग कितना फास्ट बना रहे हैं ना। छियासी सत्तर तो एच सी एफ, पंद्रह तो एल सी एम, बस कुछ नहीं करना है मेरे प्यारो, पंद्रह से इसमें भाग लगा दो तो पंद्रह पाँचे पचहत्तर बच गया एक सौ सत्रह है ना, पंद्रह छक्का पंद्रह सत्ते पिचहत्तर से और पंद्रह आठ पाँच सौ अठहत्तर, और देखिए आपके डी में है, एकदम बिल्कुल डी हो जाएगा।
सत्ताईस कहता है इनमें कौन अपरिमेय नहीं है, तो पचहत्तर का देखो टूटोगे ना, ये वाला ऑप्शन देखते हैं लास्ट ऑप्शन से, तो ये देखिए इस तरह से आएगा आपका
मछरी रहता त चार दिन हो जाता त आदमी कहता कौन दिन।
पाँच गुने पाँच गुने तीन और चार गुने चार गुने तीन, अड़तालीस के लिए तीन तीन कैंसिल, तो एगो पाँच आएगा एगो चार आएगा, तो इसका बिल्कुल राइट आंसर आपका ना डी हो जाएगा। ये जो है परिमेय है, अपरिमेय नहीं है। ओके, शांत दशमलव पूछ रहा है, तो शांत दशमलव इसके हर में आठ आ गया, तो इसका फैक्टर तोड़ेंगे तो आपको टू गुने टू गुने टू मिलेगा, इसलिए शांत ऑप्शन सी हो जाएगा। जिनका भी अट्ठाईस का सी है एकदम बिल्कुल राइट आंसर। ओके, चलिए ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन देखिएगा मेरे स्टूडेंट्स कि निम्नलिखित में परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार जो है अशांत है, तो इसमें दो और पाँच आए तो ये नहीं होगा ऑप्शन, दो दूनी चार दूनी आठ पाँच चालीस ये भी नहीं होगा, सत्तली इक्कीस ये होगा आपका एकदम उनतीस का सी राइट आंसर। जिनका भी है ना छः और पंद्रह का दशमलव प्रसार, तो देखो कटा लोगे तीन दूनी छः और तीन पच्चीस पंद्रह, नीचे अगर पाँच आए तो शांत होता है। तीस का बिल्कुल राइट आंसर आपका एक होगा। ओके मेरे प्यारे, फास्ट रिवीजन कर लो, ये सब परीक्षा में आएंगे। जो लोग भी वीडियो देख रहे हैं लाइक कीजिए, और जो लोग अब भी आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी करें। सबसे छोटी आबाद संख्या बताना है, मैंने बहुत बार ये पूछा भी है और ये इजी भी है। देखिए इसका आपका एकदम बिल्कुल बी हो जाएगा दो। ठीक है, देखिए क्वेश्चन की दो हज़ार सत्रह में पूछा है, और अगला क्वेश्चन तो बहुत बार आया है, पाई कैसी संख्या है, फटाफट बता सकते हैं। चलिए आइए हम बताते हैं। पाई जो है ना आपका अपरिमेय होगा, बिल्कुल बत्तीस का बी राइट आंसर। ओके, तैंतीस है तीन प्लस जो है ना दो रूट पाँच, यहाँ प्लस है एक अपरिमेय, देखिए ये परिमेय है और ये अपरिमेय है, तो परिमेय और अपरिमेय मिलके अपरिमेय होता है, इसलिए तैंतीस का सी बिल्कुल राइट आंसर होगा। ओके चलिए चौंतीस क्वेश्चन देखिए दो हज़ार पंद्रह में आया है कि परिमेय संख्या दिया हुआ है और इसके हर में ये चीज़ है, तो दशमलव प्रसार क्या होगा। देखिए हर में अगर कभी भी दो और पाँच नज़र आए ना, वो हमेशा शांत होता है। चौंतीस का डी सही है। इसका दशमलव प्रसार पूछ रहा है, तो चौबीस का तोड़ेंगे तो दो गुने दो गुने दो, दो दूनी चार दूनी आठ गुने तीन, तो इसमें तीन आने के चलते ये अशांत होगा, इसलिए पैंतीस का देखिए जिनका भी कमेंट में बी है ना एकदम सही है। समझ में आ रहा है। चलिए पंद्रह और टफ क्वेश्चन है, देख लीजिए, उनको भी हम दिखा देते हैं फटाफट मेरे प्यारे स्टूडेंट्स। ओके थर्टी सिक्स क्वेश्चन ये भी देखिए परीक्षा में पूछा है कि ग्यारह बटा पच्चीस, तो पच्चीस का तोड़िएगा फैक्टर हर में पच्चीस है तो पाँच गुने पाँच आएगा, जो कि शांत है, पाँच आ जाए तो शांत कहना है, इसलिए बी राइट आंसर। एक बटा तीन चार, तो इसको परिमेय के रूप में लिखते तो एक सौ चौंतीस पॉइंट हटता है तो एक, और इसके बाद डबल अंक है तो डबल जीरो, तो एक सौ चौंतीस बटा सौ होगा, कटेगा दो छक्का बारह, दो सत्ते चौदह, सड़सठ बटा पचास, जो कि आपके ऑप्शन नंबर सी में है। जिनका भी कमेंट में सी है एकदम बिल्कुल राइट आंसर। ओके चलिए अड़सठ देखते हैं, अड़तीस कहता है कि पी बटा क्यू के एक परिमेय संख्या क्यू का अभाज्य गुणनखंड के रूप है, तो क्यू के देखिए अभाज्य गुणनखंड जो है ना टू और एन इसमें से होना चाहिए, ठीक है, तभी जाके ये आपका करेक्ट आंसर होता है परिमेय होने के लिए, ठीक है ना, परिमेय रूप में होने के लिए टू और पाँच, इसलिए बिल्कुल सी अड़तीस का होगा। ओके, और देखिए सर्वप्रथम भारतीय गणितज्ञ ने पाई का मान चार अंकों तक निकाला। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आर्यभट्ट, यूक्लिड, थेल्स और पाइथागोरस। तो आप लोग एकदम इस क्वेश्चन को तो जानते ही होंगे कि पाई का मान चार अंकों तक आर्यभट्ट ने निकाला था, इसलिए उनचालीस का ए एकदम बिल्कुल राइट आंसर होगा। जिनका भी कमेंट में ए है सही है। ओके, चलिए चालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, जो कि 2020 में पूछा था, 1440 में दो का घात। तो देखिए ये 1440 हम लिख लेते हैं, दो का घात बना के देखते हैं क्या आता है। दो से कटाएंगे, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, सात सौ बीस, दो से तीन सौ साठ, दो से एक सौ अस्सी, दो से नब्बे और दो से पैंतालीस। तो दो कितना है, एक दो तीन चार पाँच, इसलिए इसका चालीस का एकदम बी राइट आंसर होगा। ओके, चलिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, जिनका भी कमेंट में पिछला क्वेश्चन का बी था सही है। ये देखिए सूत्र है तीन प्लस रूट तीन तीन, तो A square minus B square सूत्र पे गिवन है, तो ए की जगह पर तीन है तो तीन का स्क्वायर और माइनस रूट तीन का स्क्वायर, तो तीन का स्क्वायर नौ होगा, रूट तीन का तीन, तो नौ में से तीन घटाएंगे छः। देखिए छः जो है आपका परिमेय है, इसलिए इकतालीस का एकदम बी राइट आंसर होगा। जिनका भी कमेंट में बी है सही है। बयालीस देखिए क्वेश्चन है आपका कि परि वास्तविक संख्याएं मूल रूप से दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन? परिमेय पूर्णांक, सरम, सम विषम, भाज अभाज, परिमेय अपरिमेय। तो डिफिनीशन आप लोग जानते हैं कि वास्तविक जो होते हैं परिमेय और अपरिमेय होते हैं, इसलिए आपका डी राइट आंसर होगा। ओके, तैंतालीस नंबर क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स, कहता है कि किसी विभाजन प्रक्रिया में ए बराबर में आर का मान होता है शून्य एक दो अद्वितीय। तो देखिए आर का मान होता है विभाजन प्रक्रिया में, इसका ना क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक किया, अद्वितीय कुछ भी हो सकता है, शून्य भी हो सकता है, एक दो तीन चार भी हो सकता है, इसलिए अद्वितीय इसमें कहिए बिल्कुल सही होगा। ओके, इसका देखिए दशमलव प्रसार, तो इसका टूटेंगे ना सात सत्ते उनचास, सात तीन सौ तैंतालीस, इसमें सात सात आ रहा है और सात आ गया तो अशांत हो गया, इसलिए चौवालीस का जिनका भी कमेंट में भी है एकदम बिल्कुल राइट आंसर। पैंतालीस देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट्स आपका कहता है प्रत्येक शांत दशमलव भिन्न एक संख्या का रूप है, पूर्णांक, पूर्ण और परिमेय और अपरिमेय। तो जो भी अगर शांत होगा ना वो परिमेय होगा, याद रखिएगा, इसलिए पैंतालीस का सी एकदम राइट आंसर। जीरो पॉइंट सात का दशमलव रूप पूछा है तो पॉइंट हटता है तो दस आता है, एक और एक के बाद एक अंक है तो दस, तो सात बटा दस आपके डी ऑप्शन में है, इसलिए इसका आपका डी राइट आंसर। सैंतालीस भी उसी तरह का है, चार ऑप्शन गिवन है तो तेईस होगा और उसके बाद पॉइंट है तो एक और दो गो अंक है तो सौ, तो तेईस बटा सौ जो कि आपके सैंतालीस के ए ऑप्शन में है, इसलिए सैंतालीस का ए होगा। जिनका भी कमेंट में सैंतालीस का ए है एकदम बिल्कुल राइट आंसर। ओके, तीन क्वेश्चन और है उन्हें भी देख लीजिए।
क्या सभी वास्तविक संख्या एक परिमेय है? चार ऑप्शंस आप देख सकते हैं, 2013 में पूछा है। तो याद रखिएगा वास्तविक संख्या दो चीज़ों से मिलता है, परिमेय और साथ में अपरिमेय। तो ये कह रहा है कि सभी को परिमेय बना दिया, जो कि गलत है, इसलिए 48 का ये राइट आंसर होगा। ओके, चलिए उनचास नंबर क्वेश्चन देखो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, कहता है कि एक सौ छप्पन के अभाज्य गुणनखंड में दो का घात पूछा है, तो एक सौ छप्पन लिख लीजिए और इसको दो से कटाना शुरू कीजिए। दो सात चौदह, दो आठ सोलह, अठहत्तर बार में, दो से उनचालीस बार में, अब नहीं कटेगा तो दो कै गो आया है, दो गो, जो कि आपके डी ऑप्शन में है। तो जिनका भी कमेंट में उनचास का डी है राइट आंसर। चलिए पचास नंबर क्वेश्चन देखिए, कहता है कि वृत्ताकार पथ में तीन धावक एक तीन पाँच घंटे में समय लगा तो तीनों पुनः मिलने में लगा समय होगा। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो हमने पीछे भी बताया था कि एलसीएम निकालना है, तो एलसीएम में अलग अलग अंक हो तो उसको गुना कर दिया जाता है। तो एक गुने तीन गुने पाँच, तो पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह घंटे के बाद ये सब आपस में मिलेंगे, इसलिए पचास का डी राइट आंसर होगा। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियोज़ में हमने आपको पचास महत्वपूर्ण प्रश्नों से रूबरू कराया जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। और ये सब क्वेश्चंस आपके 2022 में है ना पक्का लड़ेंगे, है ना, इसलिए आप लोग ना इस वीडियो को पूरा वॉच जरूर करें और क्वेश्चंस को बनाएं। जो भी पहली बार आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप लाइक कीजिए, क्योंकि आपकी लाइक हमारी हौसला को बढ़ाती है। और न्यू व्यूअर्स हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, है ना, सब्सक्राइब करके शेयर भी करें, बगल का बेल आइकन भी क्लिक करें। इसके लिए mast classes सदा आभारी रहेगा। हम आप सबका थैंक्स करना चाहते हैं कि आपने अंत तक वीडियो को देखा। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, पसंद आया तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। उड़ने के लिए बना हूँ, उड़कर दिखाऊंगा, कोई लाख काटे पर फिर भी उड़ता चला जाऊंगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के मज़ेदार वीडियो के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद फ्रेंड्स, टाटा, बाय बाय।